है गाइज गुड मॉर्णिंग दिस दिरंदर कुमार देस्ट वर वाचिंग यूटिब चैनल इंग्लिस बाई डी एस तो मेरे प्यारे दोस्त जैसा कि पिछले वीडियो की बात करें तो पिछले वीडियो में हमने आपको क्लेक्टिव नौन मिटेरियल नौन और अबस्ट्रैक्ट नौन के बारे में गलना किया आज की वीडियो में हम उन्हीं सभी पार्सो पर स्पीच की गलना करने वाले हैं जो हम लोगोंने पीछे अलड़ी पढ़ चुका है भाई मेरे यहां से बाते यह होंगी कि और भी जो न नौन के अधर टाइप्स होते हैं हम उन्हें कैसे अडेंटिफाई करेंगे तो जो गलना आज होने वाली है ना यकीन मानिया बहुत इंपोर्डेन गलना होने वाली है क्योंकि यह गलना जो हम लोगोंने अभी तक पढ़ा उबस एक छोटा सा एक बेस पॉइंट था और उस कॉंसेट क्लियर करवा के ही छोड़ूंगा और हर हाल में यकीन मानों मेरा हर हाल में आपका नौन बहुत अच्छा हो जाएगा आपको दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होगी मिंस किसी और टीचर से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी आई प्रामिस अगर आपने सहीड ह से प्रिपेर किया आपने आपको दो के सो डाउन विस्टावर टाइम कम अन्द पॉइंट तो भाई सहाब जैसा कि आप लोग को पिछले वीडियो में हमने बताया वो वीडियो भी काफी इंपोरेंट हुए आज की करना करने वाले देखिए कोई सी क्रेसी नहीं मेरे दोस् कुछ यूही है लेकिन बाते बहुत खास हैं बाते खास क्यों हैं सर क्योंकि आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो बाते कोई ऐसे वैसी नहीं है बाते जितना हम लोगों अभी तक पढ़ा है उन सभी चीजों को हम लोग अपलाई करने वाले हैं जैसे कि हम लोग पढ़ तो तब ही तो यकीन होगा कि सर जो हम लोगों ने पीछले क्लासिस में पढ़ा उससे questions किस तरह से arise किया जाता है questions किस तरह से आते हैं exams में वही सारे चीजों को हम लोग यहां पे देखने वाले हैं cover करने वाले हैं तो मेरे दोस्त जैसा कि अगर हम बात करें बात करें सर अब यहां पे एक बात arise होगी आप लोगों के दिमाग से वह बाते क्या है सर मैं उसके बार में थोड़ा सा नाले हैं क्योंकि मैं आपके सामने इन चीजों के बारे में भी बहुत अच्छे तरीके से गलना दरूंगा फिलाल अभी नहीं लेकिन हाँ इसके बारे में भी चर्चा हम लोग चरूर करेंगे discuss बहुत जब करेंगे फिलाल अभी इतना देखा है क्या कि non kind या non types अब यहां पर बात आती है कि kind या types के बारे में तो हम लोग पर चुक है difference क्या होता काइंड में और types में इसकी करना हम लोग आगे के classes में करेंगे फिलाल अभी जो हम लोग पास में उसकी करना कर लें उसकी करना यह है कि अगर हम लोग बात करें नान की तो नान यहां से जनरली डिवाइड किया जाता है उसका टाइप भी मात्र दो है अब यह दो है कौन एक का नाम है uncountable और दूसरे का नाम है countable जी हां आपने शही शुना countable uncountable तो यह रही हमारी की आज की secret matter अगर गल्ला करें कि सर्कांटेबल नान और uncountable नान तो भाई सहाब यह होता क्या है अगर हम लोग बात करें कि countable नान और uncountable नान तो यह अपने आप में होता क्या है सबसे बढ़ी बात सबसे बढ़ी बात यह कि countable नान और uncountable नान अपने आप में होता क्या है तो अगर बात करें countable नान और uncountable नान की इसके definition से हम लोग को बहुत कुछ पता चालने वाला है तो सर किसी एक के बार में पता लगा लें दूसरे के बार में अपने आप पता चल जाएगा यह ऐसे हैं तो हैं एक दूसरे से रिलेट करते हैं रिलेट करते हैं एक जैसे नहीं है लेकिन हाँ इतना है कि अगर हम लोग एक को समझ जाए तो दूसरा खूब अपने आप में समझ आने वाला है तो कैसे सर तो देखे हम लोग कैसे पड़ने वाले भाई साब जितनी भी बाते हम इसके बारे में करवाने वाले है ना बहुत अच्छे डंग से नोट करते हुए चलिए अपने पेल और कोपी लेकर ही बैठे भाई साब हर एक पॉइंट को नोट करते हुए चले किसी भी से छोटे से छोटे पॉइंट को भी आप छोड़े नहीं क्योंकि सर अगर आप इधर में छोड़ते हैं तो इसके आगे आने वाले जो चीजें हैं इससे आगे आने वाले जो हम पॉजिशन के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे कामन पॉजिशन स साथ में मार करने वाली हैं अब जरह सोचके रखें कि सर अगर हमें यह समझ में आजाते हैं तो आगे की चीजे बहुत आसान होने वाली है इसी लिए यही वज़े है मेरे दोस्त कि हम छोटे छोटे चीजों को भी कवर करते हुए चल रहे हैं ऐसा कहीं नहों कि हम लोग पित्त उंच होडड़ दिया उतवग तुमने तो छोड़ा चूड़ा क्यों पैसे कम दिया थे नहीं में पने कम किया ते तुम ने में कम किया तो चूड़ा कूँ तो भी साभ इन से ऑन कटे और यह से ले बस आपके नाम कर दिया क्या कि सर आप एक भी एक भी मार्क्स छोड़ कर ना हो grammar section से तो बिलकुल नहीं अगर हम लोग बात करें सर किसी भी exam की तो किसी भी exam में हम लोग खास करके English की दुनिया में जितना है उतना तो cover नहीं कर सकते उतना cover नहीं कर सकते और उसमें भी कुछ ऐसे questions होते हैं कुछ ऐसे questions होते हैं जो grammar पर based होते हैं और कुछ ऐसे questions होते हैं जो आपके logic पर based होते हैं तो आप logic कहां से सिखेगा, ऐसे ऐसे चीजों से ही, कुछ अपना लगा दीजेगा सर, कुछ अपना लगाईएगा और वहां से जरूर कुछ नया नया सिख जाईएगा, इसलिए भाई सहाब, आपना हर एक चीजे को, हर एक चीज को point wise note करते होगे चलें, तो चलें, हम लोग एक एक करके सीखना सुरू करते हैं, हम लोग एक एक करके सीखना सुरू करते हैं चीजों को, और देखेंगे, देखेंगे क्या, कि सर आखिर में ये countable होता क्या है, दुसरा, कि सर आखिर में ये uncontable होता क्या है, तो हम headline बनाते है, अनकॉंटेबल नाम की अनकॉंटेबल नाम सिंपल सी बात हैं अनकॉंटेबल याद आया याद क्या आया सर जरह सोचिए सोचिए क्या कि हमने आपको अबस्ट्रैक्ट नौन पढ़ाया था भाई मेरे अबस्ट्रैक्ट नौन पढ़ाया था और उस अबस्ट्रैक्ट नौन में हमने आपको दो तरीके से वर्ड को पढ़ने के बारे में जिखाया एक दो कि बेशिक यूनिट के दोवारा बेशिक यूनिट जिसमें क्या था? रूट रूट के आगे और पीछे कुछ ना कुछ लगाये जा देते जिसे हम लोगोंने क्या नाम दिया थे? पिक्निक का नाम दिया था? क्या था? आफिक्स अब जरा सोचिए अगर हम लोग यहां से वर्ड को अलग-अलग करना शुरूर करें तो countable और यहां पे बना uncountable countable मतलब जो गिना जा सके और uncountable मतलब जो ना गिना जा सके अब जरा सिंपल सी बात को नोट करते हो चलिएगा यहां से जो भी बाते हम लोग करने वाले हैं फिलहाल क्योंकि यहां से जो बाते होंगी ना बहुत notable होने वाले हैं मेरे दोस्त इसलिए मैं आप से कहता हूँ कि यहां से point को हर हाल में note करते हैं uncountable non अगर हम लोग बात करें इसलिए point वाइस हम लोग बाढ़ते चलेंगे हर एक चीज को अलग अलग करके ही पढ़ेंगे ताकि कोई भी चीज हम लोग के लिए tough सा ना लगे अगर हम लोग बात करें point के point number first इसको दीजेगा और point number first में हम लोग पढ़ने वाले हैं uncountable non के बाले में अब cannot be counted मतलब कि uncountable होता क्या है तो जिसे गीना ना जा सके जिसे गीना ना जा सके वह अपने क्या होगा uncountable अगर हम लोग बात करते हैं जैसे simple से अगर मैं बात करूँ example की जैसे a star a star के बारे में आप बताओ आपके बताओ कि यह अपने आप में countable non है या uncountable is लग गया ना जटका कि sir यह countable non है या uncountable known है बहुत बड़ी बात होने वाली है अपने आप में है क्या अप लोगभी जड्या सोचे मेरे साथ कि zar star अपने आपमें है क्या यह जो लिखा हम ने कि star अपने आप में Taco यह आंकांटेबल है इसकी बाद जढ़ा भी बताएं कि तो मैं बताता हूं आपको मैं क्या ऑफो कि star अपने आप में Noel है या uncountable है में स्मझेंगा कि टें अपने आप में Leo अपने आप अब आप क्या कि सेर आप तो मजा कर रहे हो मजा ले रहा हूँ, वह भाई साथ इससे देख कर तो तुरह बता दोगे साथ यह सोच्छो कि पेल को गीन सकते हैं, तो स्विरु पेल यह जितने पेल हैं आप उनको किल सकते हैं अब कहोगे, फिर से मजा ले हूँ, यार मेरे, अब ज़रा सोचो, मेरेपास यह दू-दो-स्केस-पेन है, अगर मैं बात करों कि यह दो-स्केस-पेन, आपने तुरत-कॉंट के असर, यह तो एक है, यह लगा कर दो हो गए, दो मिला कर दो हो गए, अजरा सोचिये कि आपने देखा और तुरत बोल दिया कि सर आप तो दो हो गए अब दो हो गए जरा सो गौर की जिये sentences words के ओपर कि सर हमने क्या कि हमने pains को आप कर दिया pains start अपने आप में countable है या uncountable है आपका जवाब आएगा कि सर ये सच में क्या है तो uncountable नहीं है खा गए ना जटका भाई साथ ये अपने आप में countable है क्यों सर अगर ये countable नहीं होता countable नहीं होता तो ज़रा सोच ये सबतरसी तारा मंडल नाम तर सुना ही होगा सबतरसी तारा मंडल ये कैसे बढ़ता उसका नाम तारो को गीन करतो ही कि साथ तारो का जिस मुह है उसे हम लोग कहते हैं सब्तरसी तारा मंडल अब जरह सोचिए अगर गीना नहीं जाता तो क्या उसका नाम बढ़ता कि यह सब्तरसी तारा मंडल है और दूसरा कि अगर हम लोग बात करते हैं कि सर अस्टार अपने आप में कॉंटेबल है तो और कैसे वालने भारी साब हम लोग पूरी दुनिया की चीज़ों तो गिन नहीं सकते हैं क्या पूरी दुनिया के पेंस को गिन सकते हैं पूरी दुनिया के पेंस को नहीं गिन सकते हैं तो बस वैसे ही सोचे ना कि सर तारे को गिन सकते हैं जरूर लेकिन पूरी दुनिया के तारों को गिन नहीं सकते हैं क्या नजर नहीं आता कि एक तारे दो तारे ऐसे होता है ना तो सर तारे तो गिन लेते हैं लेकिन पूरी दुनिया की तारों को नहीं गिन सकते ठीक उसी कर ऐसे जिस तरह से पेन है मेरे पास में जितना मेरे पास में मैं उसको गिन सकता हूं क्या पूरे दुनिया की पेन उसक कि वह भी एक काउंटिंग वाला गौर होता है जैसे देखिए अगर हम लोग बात करें 0 water 0-234 कहा तक जाएगा इंफिनिटी तक इंफिनिटी तक मतलब इसका कोई अंत नहीं है इसका कोई अंत नहीं है करने का मतलब यह है कि फिर भी गिना जा रहा है या नहीं जा रहा है इसका कोई अंतों नहीं है ना इसका कोई अंत नहीं है फिर भी गिना जा रहा है ठीक उसी तरह से इसका भी कोई अंत नहीं है लेकिन इसे भी गिना जा सकता है तो मेरे दोस्त यहां से एक बात निकल कर सामने क्या आई कि सर जो content के words होते हैं वो गिना possible है लेकिन गिना नहीं जा सकता उके उसे गिना नहीं जा सकता है इसी लिए इस words में हम लोग इसे क्या कहेंगे कि सर यह अपने आप में कॉंटेबल है यह अपने आप में क्या हो तो यह अपने आप में कॉंटेबल हो तो उसी तरह से star भी अपने आप में क्या है तो कॉंटेबल है क्या इसका हम लोग प्लूरल नहीं बना सकते हैं इसका प्लूरल हम लोग बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं अपकोस बना सकते हैं सर कि हम लोग अगर इसका कॉंटेबल है अगर यह कॉंटेबल है तो हम लोग इसका स्टार्स भी तो कर सकते हैं इसका अगर प्लूरल बनाएं तो इसका स्टार्स भी तो हो सकता आपने और यह क्या हुआ तो पुल्रोल हुआ यह सिंगुलर है मेरे दोस्त अब कॉंटेबल है तो सिंगुलर और पुल्रोल तो होंगे यह ओंगे लेकि ज़़ा एक और कीजिए किसरी यह स्टार थे तब ऐसा हो गया एक मैंने एक्जैम्पल लिखा वाटर ऑके मैंने एक्ज दब्बा है मेरे पास एक डब्बा है यह पानी का अब ज़रा बताएं पानी को गिन सकते हैं क्या पानी को गिन सकते हैं बिल्कुल नहीं अपको उसमात आप बिल्कुल भी नहीं गिन सकते मेरे भाई अब ज़रा सोच कर देखिए कि सर पानी को नहीं गिना जा सकता हां किसे कं ना जा सके, आप क्या कहोगे, एक डबा पानी है, भाई सब ऐसा कहोगे, पानी को ऐसे बोलोगे, दो डबा पानी है, ये डबा डबा आकर तो उसे मेजर करने की कोशिस कर रहा ना, कॉंटिंग कहां कर रहे हो, आप कहोगे, एक पानी, दो पानी, येलो तीन पानी, ऐसे, ले पानी ऐसे भाई साभ ऐसा थोड़ी होता है कि आपने उठाया और ले इत्ते सारे पानी भाई साब आप उसे मेजर कर सकते हो कौंट नहीं कर सकते और हमने क्या कहा कि सर कैनोट भी कौंटे अनकांट पेवर नान में हम लोगों ने पहला पोइंट में यह पढ़ा कि कैनोट भी कौंटे जिसे गिना ना जा सके गिना ना जा सके कहने का मतलब क्या है उसे मेजर किया जा सके उसे मापा जा सके उसे वईट क किया जा सके balance किया जा सके तो sir water को क्या किज़ेगा आप किया सर इसको भी plural होगा और पूल्डर बनाने के चक्कर में क्या करेंगे आप लगा देंगे इस हो गया water लोग कर दें प्लूरल भाई सहाब यह क्या कलतियां किया सारे वाप ऐसे होता है ऐसे अगरेजी पढ़ रखे आपने भाई मेरे अगर यह अपने आप में है अनकाउंटेबल नौन तो यकीन रखिएगा क्या कि sir अनकाउंटेबल नौन का प्लूरल नहीं होता यह बाते तो हम लोग पढ़ चुके हैं sir कि जितने भी अनकाउंटेबल नौन होते हैं उसका प्लूरल कभी भी पॉसिबल नहीं है मेरे दोस्त और कभी भी हम लोग उसका प्लूरल नहीं बना सकते इस बात को याद रखिएग तो पहला केस में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि sir cannot be counted उसे क्या कहते हैं uncountable non कहते है अस्टार अपने आप में क्या है countable non है क्यों sir क्योंकि अगर हम नंबर की बात करते हैं तो नंबर को अगर count करना शुरू करते हैं इसका भी कोई अंतनी है infinity तक जाता है infinitive तक जाता है इसका कहने का मतलब यह है कि इसका भी गिनना possible नहीं है ठीक उसी तरह से जिस तरह सा star को भी गिनना possible नहीं है हाँ, count किया जा सकता है, यह बात अलग बात है, कि count कर सकते हैं, count किया जा सकता है, लेकिन पूरी दुनिया में, जितने available हैं, उसे नहीं गिना जा सकता है, यह तो infinitive है, लेकिन, याद रखें कि जिसे गिना जा सके, वो अपने आप में क्या होता है, countable, और जिसे ना गिना जा noun uncountable noun तो बाते यहां तक समझ में आई तो चलिए आगे की और बढ़ते हैं भाई साहब इस point को अगर आप note करना चाहे तो note करते हुए चलिएगा हो सके तो मेरे साथ साथ में भी note करते हुए चलिए और यह तो वीडियो आपके पास में हम आपको सिखाने वाले है सर कि एक होता है countable noun और एक होता है uncountable noun एक होता है countable noun और एक होता है uncountable noun अगर हम बात करें fedigous दूंद तो यह अपने आप में क्या होता है singular और plural जैसे अभी आपने क्या सीखा कि सरब अगर हम लोग करहें boy तो boy को कोंट किया जा सकता है क्या पूरी दिया पर फोंट किया सकता है यह नहीं नो फिर विए क्या होता है सर्श अगर हम लोग बात करें और अनकांटेबल नौन की तो इसका सिंगलर भी पॉसीबल है और पुलूरल भी पॉसीबल है इसका सिंगलर भी पॉसीबल है और पुलूरल भी पॉसीबल है तो गोई का गोई उसी तरह से अगर हम बात करें अस्टार को तो हो जाएगा अस्टार्स अस्टार तो अस्टार्स अगर बात करें uncountable noun की तो यह इसका singular और यह इसका plural सोचने वाले बात है अगर मैं बोलूं water तो water का क्या किस दिएगा waters अगर मैं बोलूं milk तो क्या किस दिएगा मिल्क्स ऐसे यह तो मज़ाग कर रहे हैं आप से इसके साथ हैं आप तो इंगले इसके साथ हैं मज़ाग कर दा रहे हैं तो जैसे आप देखे आप किया वहाइब सब्सक्राइब अगर हम लोग बात करते हैं आक्स तो आक्स हैं अगर हम लोग बात करें मैं तो हो जाता है हमें यह भी सब्सक्राइब जब सोचिए इस पॉइंट के बादे में हम लोगों ने क्या सिखा है कि सर अगर किसी भी कॉंटेबल नौन के लास्ट में एस या इस लगा दो तो वो बन जाता है प्लूरल क्या सब जगह पर पॉसिबल है लोग करनो बात भाई सहाब सबी जगह पर तो पॉसिबल नहीं है ना तो मेरे दोस्त सब जगह पर पॉसिबल नहीं है कुछ जगह पर सही होता है कुछ जगह पर सही नहीं होता है तो देखिए इस चीज़ को समझने के हिसाब से आज ना हम एक पीडियो डाल देंगे बहुत बेसिक पॉइंट्स होंगे आप उसे अच्छे धंग से प्रिपेर कर सकते हैं खुद से प्रिपेर कर सकते हैं इसके लिए जादा पुछ लगाने के ज़रूरत नहीं होगी आप उस इस प्रिपेर सोच यह वह सहर हमने आपको दो चीरों को बता क्या कि अगर सिम्विनर है तो इसका पुलूरर को नहीं से इससु आपको नहीं बताँ है कि भाई साहब water अपने आप में singular है या plural है जड़ा सूची इस बात के उपर कि water अपने आप में singular है या plural है आपके पास में आपका time है चलिए शुरू करें भाई सहाब आपका जवाब तो बड़ा complicated उल्जा दिया ना भाई सहाब याद रखियेगा water ना तो अपने आप में singular है और ना ही plural है क्या बात कर रहो जड़ा सोचू इस बात के बारे में कि water अपने आप में singular है या plural है तो मैंने कहा कि भाई सहाब ये ना तो singular है और ना ही plural है तो है क्या बड़ा जीव सी बात है तो सर जी यहां से एक सवाल उड़ता है कि अगर यह singular नहीं है तो यह है क्या तो मैं आपको बताता हूँ यह ना तो singular है और ना ही यह plural है अब क्या करते हैं कि हम लोग इसको singular मानते हैं हम लोग singular consider करते हैं यह singular होता नहीं है आप तो को गया जी पागला बना रहे हो आप तो हमें क्या कर रहे हो सर आप तो बिल्कुल पागल समझ रहे हैं कि आप लोगों को कि singular मानते हैं singular होता नहीं है जब होता ही नहीं तो फिर मान देगी हुए ये कौन सी गलना हुई भला तो भाई साब आपको एक सिंपल से एक्जेम्पल से समझाता हूं ओके आप बोलते हो न ये मेरा बेटा नहीं बेटे जैसा है ये मेरा बेटा नहीं बेटे जैसा है और वो मेरा बेटा है अब बताओ भई साप इन दोनों चीजों में क्या लाजीक है आपको यहाँ बाते क्या समझ में आई एक है नहीं मानते है और एक है अंतर है ना तो भस वही बाते याद रखेगा कि सOR सिंगुलर है नहीं सिंगुलर कंसीडर करते हैं बस इस बात को याद रखेगा अब अगर हम लोग बात करें किसे सिंगुलर कंसीलर करते हैं सिंगुलर है नहीं तो याद रखेगा जिसका सिंगुलर होता है उसका प्लूरल भी होता है लेकिन सर हम लोगों ने तो बस इसे मान रखा हैं ना कि यह similar है, यह similar थोड़ी है, हम लोगोंने बस मान रखा है, तो याद रखेगा कि इसका plural कभी भी possible नहीं है, अगर वो singular ही नहीं है, तो plural कहां से होगा भला, इस बात को याद रखेगा, कि uncountable norm का plural कभी possible नहीं है, क्यों? क्योंकि वो singular ही नहीं है, अगर वो सिंगुलर होता तब हम उसे क्या करते तब हम उसे क्या करते तब हम उसे plural बना सकते थे लेकिन ये तो सिंगुलर ही नहीं है भाई साथ जैसे एक छोटे से example से मैं समझाना चाहूँगा आपको जैसे जैसे देखिए हमने लिखा gold gold have ya has been sold by him अब आप बताएं कि gold अपने आप में क्या है गोलड अपने आप में क्या है तो sir gold अपने आप में UNFONTABLE loan है तो UNFONTABLE loan को कैसा माना जाता है ये तुHOU प्लूरल तो उसका आने वाला हेल्पिंग प्लूरल यही तो न यही तो आने वाला helping वब कैसा होगा similar तो गुल्ड अपने आप में singular है तो sir इसके साथ में आने वाला helping वब plural होगा तो आप बताएं कि have या has तो ज़रा सोचिए have भीवन है और जितने भी वब के first part होते मिल बेस पार्ट होते हुए हमेशा plural होते हैं sir और जितने भी fifth part होते हो इस साथ के सब singular होते हैं sir तो इसके साथ में क्या होगा यह यह तो नहीं होगा ना sir तो gold has been sold by him आपने यहां से क्या समझा कि sir gold singular है उसके साथ में आने वाला है लेकिन वह भी singular ही होगा यहां तक बाते समझ में आई तो भाई सहाब आप इस बात को याद रखेगा मैं एक बार wind up कर दूँ इस चीज़ को मैंने क्या बताया मैंने बताया कि part two में एक होता countable non और एक होता uncountable non अगर बात कर countable non की तो countable non के दो टेक्स एक singular और एक plural दो पलड़ा हो गया ना एक singular वाला और एक plural वाला अगर singular होगा तो plural होगा और अगर singular होगा ही नहीं तो plural बहला कहां से होगा तो याद रखेगा कि countable non का singular और plural दोनों possible है लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं uncountable non की तो uncountable non का ना तो singular होता है और नहीं plural होता है हम लोग बस उसे singular consider करते हैं यहां तक बाते पलने पड़ी तो भाई साब अब अगला point mention करते हैं हम और इस point को करते हैं when तो चलिए अगला point है third और जिसमें हम लोगोंने headline बना क्या इसली पढ़ते हैं uncountable non को अधि अधि हम लोगोंने क्या पढ़ा है पूसी के बारे में हम लोग mention करते हुए चलते हैं क्या किसल uncountable non का ना तो singular होता है और ना प्लूरल होता है ना तो singular होता है नहीं प्लूरल होता है हम लोग इसे क्या करते हैं singular मानते हैं है भाई साथ हिंदी में जैसे लिखवा रहे हैं वैसे ही लिखिएगा सिंग्लर होता नहीं है सिंग्लर मानते हैं सिंग्लर होता नहीं है जैसे अगर हम लोग बात करें कि वाटर अपनी आप में क्या है तो uncountable non हम लोग बना देते हैं प्लूरल और हो ज़ाता है क्याay वाटर्ड लिख जाबल यह तो बिल्कुल गलत है अगर plural होता है नहीं है तो यह भी गलत है कि से अगर यह न्होंकोंटेबल ही नहीं है तो पिल यह भी गलत है और अगर बात करें कि सब्सक्राइब तो प्लूरल बना रहो तो गलत है ऐसी बात नहीं है वो अपनी जगह पर साइड नहीं है वो अपनी जगह पर साइड लेकिन अगर आप इसका plural बना रहे हो ना तो भाई साब वो गलत है क्या बाते कर रहे हैं सर यह गलत है ऐसा कैसा हो सकता है ऐसा possible ही नहीं है तो बस एक अच्छा सा note तयार करके और भाई मेरे अपने दिमाग में सेट कर लिजेगा कि plural of uncountable non is not possible plural of uncountable non is not possible बस ये बातें अपने दिमाग में बहुत अच्छे तरीके से फीट कर लिजेगा यह point number third की logic है कि भाई साब हम लोगोंने point number third में क्या पढ़ा कि uncountable non ना तो similar होता है और ना ही plural होता है हम लोग इसे similar consider करते हैं अगर इसका plural बनाने की कोसिस करें तो अपने आप में क्या होता है भाई साब वो अपने आप में होता है गलत तो भाई मेरे अगर हम इसे plural बनाने की कोसिस करें तो हमेशा क्या होगा गलत अगर हम लोग इस words में एस या येस जोड़ें तो उसका एक अलग सा word होता है उसका एक अलग meaning होता है sorry अगर हम लोग इसमें एस या येस जोड़ें तो उसका एक अलग सा meaning होता है और वो meaning कहीं और जाकर apply किया जा सकता है ऐसी बात नहीं कि अप्लाई किया जा सकता है तो चलिए यहां से एक और पॉइंट निकल कर आया पॉइंट क्या निकल कर आया कि सर इसका मेनिंग क्या होता है तो चलिए हम लोग पॉइंट नमबर करते हैं फोर तब तक आप कीसे चाहें तो कर सकते हैं नोट